किसना भाईया इनका पिलोग्राम तो फिट हो गया अब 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 धन्राज की पारी है धन्राज सेट धन्राज बोलो चूब बोलो आपके पास एक कोठी है स्वर्ग नाम की मैं उसे खरीदना चाहता हूँ मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता सोच लिजैं मूं मागई किमत दूंगा मैं फिर भी तैयार नहीं पचास में भी नहीं आरे पच्पन में भी नहीं शाट में तो वह समटा क्रेम नहीं नहीं और आपको सत्तर में आप कौम साब बोलें असे अखिर इस कोटी में ऐसा है कि नब भे अप इतनी जीद कर रहे हैं तो मैं आपका दिल टोड़ू का नहीं मगर एक बात पूछूँगा मैं आप कहीं मजाग तो नहीं कर रहे हैं मैं मजाग नहीं करता है ठीक है ठीक है अब मेरे घर पर रुपया लेकर आजाएए मैं सब काख़ात मैं तयार करवा चुका हूँ आपको सिर्फ दस्तकत कर रहा है मेरा आदमी नब्बे लाक लेकर भार खड़ा है जाकर दर्वाजा दो खुड़ू कर यह काम कर यह रखना मद है मैं भी आता हूं रखना मद गुड़ मॉर्निंग यह रहे आपके कांजा और यह रहे आपके नब्बे लाक अधर यह लोग अधर लेकिन आपको कैसे पता चला कि मैं नब्बे लाक पर आकर इमान जाओंगा मुझे आदमी की आवकाद का अंदाजा है धनराज मैं जानता हूं कौन कहां आकर तूट सकता है कि यह लिजिए हमारे गुजराती में एक कहावत है कि जो आतमी की बात समझ में ना आए उसके साथ कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके साथ सौधा करूँगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है कि यह लिजिए एक बात मुझे बताईए आपके बाई साथ जमीन के भाव को आस्मान तब पहुंचाना चाहते हैं क्या जी नहीं उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते है प्रॉपर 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 था है